And Modi is you're fantastic. I mean, fantastic man.
America में 2024 के चुनाव में ट्रंप की जीत से भारत क्यों खुश है? खुश होने के पाँच कारण। कारण एक, रूस के साथ संबंध जेलेंस्की का समर्थन करके इसे वित्त पोषित कर रहे थे। ट्रंप ने हमेशा राष्ट्रपति पुतिन के साथ स्थिर संबंध बनाए रखे हैं, जिससे भारत को रूस और अमेरिका दोनों के साथ संबंध बनाए रखने में स्थिरता मिलती है। रीजन दो, पाकिस्तान पर रुख। पाकिस्तान पर ट्रंप का रुख भी काफी ठोस है, क्योंकि वह बिडेन द्वारा दी जा रही सहायता को रोकना चाहते हैं। उनका मानना है कि पाकिस्तान इसका उपयोग अपने आतंकवादी संगठनों को वित्त पोषित करने के लिए करता है। जिहादी चरमपंथी समूहों के उनके लगातार बयानों ने सुर्खियाँ बटोरी, जो भारत के लिए आतंकवाद का मुकाबला करने और उसके पड़ोसियों को नियंत्रित करने में मदद करता है।
Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States and unite the civilized world against radical Islamic terrorism, which we will eradicate completely from the face of the earth to protect our nation from radical Islamic terrorism. Radical Islamic terrorism.
कारण बांग्लादेशी हिंदुओं का समर्थन। साथ ही ट्रंप हिंदुओं के खिलाफ क्रूरता के लिए बांग्लादेश की अंतरिम सरकार और सेना की खुलेआम आलोचना कर रहे हैं। हाल ही में जिस तरह से बांग्लादेशी हिंदुओं का कत्लेआम किया गया, उसके बाद गिने चुने देश ही हिंदुओं के समर्थन में आए। बिडेन प्रशासन हमेशा इस पर शांत था, क्योंकि उनकी बांग्लादेश के साथ काम करने की एक अलग नीति थी और वे एक प्रो यूएसए सरकार चाहते थे जो बांग्लादेशी सेना और यूनिस ने उन्हें प्रदान की। कारण चार, चीन से निपटना। चीन से निपटने पर उनका दृष्टिकोण देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि उन्होंने कई बार कहा है कि वह नहीं चाहते कि अमेरिका किसी और के युद्ध में हस्तक्षेप करे, जिससे ताइवान अलग थलग हो जाए और चीन के लिए एक थाली परोस दी जाए। दूसरी ओर हम चीन का मुकाबला करने के लिए क्यूएडी समूह का पुनरुद्धार देखेंगे। ट्रंप निश्चित रूप से चीन से अपनी विनिर्माण इकाइयों को बाहर निकालने के लिए अमेरिकी व्यवसायों पर अत्यधिक कदम उठाने जा रहे हैं। ये भारत के लिए इसे भुनाने और कुछ कंपनियों को भारत में अपना व्यवसाय स्थापित करने का एक बड़ा अवसर होगा। कारण पाँच, अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलनों पर समान दृष्टिकोण। ट्रंप का मानना है कि संयुक्त राष्ट्र संगठन को विस्तार की जरूरत है और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को इसके नए सदस्यों के रूप में भारत और जापान की जरूरत है, जिससे भारत को फायदा होगा, क्योंकि मोदी सरकार पिछले दस वर्षों से यही मांग कर रही है। संयुक्त राष्ट्र की फंडिंग पर ट्रंप का रुख और रूस यूक्रेन युद्ध में उनकी विफलता किसी से छिपी नहीं है। ट्रंप का मानना है कि संयुक्त राष्ट्र एक कमजोर और पुरानी तरह की संस्था है जिसे पुनर्निर्माण की जरूरत है। ऐसे में भारत को चमकने और अपनी बेहतरी पेश करने का मौका मिलता है।
मोदी ने हमेशा ट्रंप के साथ अच्छे संबंध बनाए रखे हैं और हाल ही में ट्रंप की 2025 की यात्रा की घोषणा के साथ भारत में 10 ट्रंप टावरों का उद्घाटन दोनों देशों के गहरे संबंधों को दर्शाता है। अगले साल भारत अमेरिका संबंधों को देखना दिलचस्प होगा। अधिक अपडेट के लिए बने रहें और हमारे चैनल SATYAPATH को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। SATYAPATH, एक राह सत्य की।